शुट अप एंसित डाउं चलिए आईए अब हम लोग एक और चाप्टर करते हैं जिसका नाम है इट्स फॉर रिसेप्शनिस्ट अब देखिए इस चाप्टर में आप देखेंगे कि एक रिसेप्शनिस्ट को क्या-क्या चीज़ों की जरुवते होती हैं क्या-क्या चीज़े होती है जो एक रिसेप्शनिस्ट के पास होनी चाहिए ताकि वो लोगों की मदद कर सके ठैक है रिसेप्शनिस्ट इस पिरसन हूं यीज़ गृट्षा इंटिवूट्स और स्कल्स अब देखें रिसेप्शन इस इसके बारे हम आगे पढ़ें यह कौन होता है आप किसी भी आफिस में जाते हैं या कहीं पे स्कूल में गए तो जिस व्यक्ति से आप सबसे पहले बात करते हैं जब आपको कुछ जानना होता है तो वो receptionist होते हैं इसके बारे में detail में हम आये के वीडियो में बताये थे तो receptionist वो व्यक्ति होता है जिसके पास बहुत सारी स्किल्स होती है बहुत सारे चीजे होती है अर्टिब्यूट्स होती है जिससे वो लोगों की मदद करती है शी प्रेजेंटेबल अलर्ट पॉलाइट टैक्टफॉल और वोग्स अब वो रिसेप्शनिस जो है वो प्रेजेंटेबल होती है ठीक है वो हर चीज़ो को ध्यां से सुनती है फोलाइटली लोगों से रिप्लाई करती है उसको सारा काम आना चाहिए ठीक है काम में जो आपका है उसमें एक किसी को भी अगर कोई समस्या होती है तो वो रिसेप्शनिस के पास जाता है और जब वो अपने काम में बहुत लोगों की मदद कर चुकी होती है तो काफी समय बाद उसको याद हो जाता है नंबर्स लोगों का उसको पता रहता है कि किसको कहा भेजना है किस प्रॉब्लम का क्या solution है तो आइए हम दो देखते हैं objective उद्धेश है इस chapter को पढ़ने का आप at the end of this lesson you will be able to अब यह पार्ट पढ़ने के बाद आप क्या कर पाएंगे use materials that help a receptionist to do a good job आप उन सब materials की बारे में पढ़ेंगे जो की एक receptionist के पार होना चाहिए ताकि वो अपने काम को अच्छे से कर सके 30.1 ब्रॉशर, booklets and print material आप देखियो उसके पास ब्रॉशर होना चाहिए बुकलेट्स होना चाहिए, printing materials होना चाहिए, क्या है, क्यूं है, उसमें क्या-क्या रहता है आईए वो सब देखते है A receptionist has to be familiar with a great deal of information अब देखिये यहां पे हम लो जो reception का बात कर रहे है वो एक hotel industry का कर रहे है तो बोल क्या रहा है कि जो receptionist है उसको आस-पास का काफी सारा जानकारी होना चाहिए Often she picks them up from leaflets, guides, brochures and other print materials अब यह सब जो जानकारिया है वो receptionist को कहा से मिलता है वो उसको मिलता है leaflets से, guides से, brochures से और अलग-अलग तरह का printing material रहता है उससे The information given below about hotel imperial is a typical example अब यहां पिम्लोग hotel imperial के बारे में पढ़ेंगे ठीक है एक example मिलेगा और आपको समझ में आएगा कि वहां की जो receptionist है उसके पास क्या-क्या होना चाहिए Location क्या जगा है Situated in the heart of the capital is a five-star luxury hotel that offers every comfort with an easy reach of all government and commercial buildings and adjacent to main shopping centers Quiet and reposeful with extensive grounds and spacious gardens Its 20 minutes drive from the airport and 10 minutes drive from the New Delhi railway station तो अब यह क्या है hotel imperial का location क्या है यह heart of the capital capital क्या है New Delhi ठीक है वहां पर है यह hotel क्या है five-star luxury hotel है जहां पर आपको हर एक तरह का comfort मिलेगा आप आराम से वहां रह सकेंगे जितना भी government या commercial building है वह आसपास है बहुती सान जगा है ठीक है और इसमें बहुती ज़्यादा space है garden है तो जो भी इसमें रहेगा वह आराम से रह सकता है airport से इसकी दूरी 20 मिनट है और New Delhi railway station जिसको NDLS short form में भी कहते है ठीक है वहां से यह 10 निट दूर है यह जरूरी है location जानना कि कोई अगर पूछे तो आप उसको फटा-फट बता सकें ठीक है next accommodation अब रहने का 160 magnificently furnished luxurious rooms and suits certainly centrally air conditioned and centrally heated all rooms have private bath with running hot and cold water telephone four channel music all rooms have color television with in-house movie system there are refrigerators in all the rooms आप देखें रहने की सब्विदा क्या है 160 rooms है suits है उस hotel में चेक है centrally air condition है मतलब पूरा hotel जो है वह उसमें इस ही है centrally heated heat का भी system है जितने भी room है सबका अपना private bathroom है जिसमें गरम पानी ठंडा पानी आता है telephone है four channel music system है हर एक room में color television है जिसमें in-house music system है movie system है हर एक room में refrigerator भी है special service अब special services क्या दी जाती है safe deposit lockers hairdresser beauty parlor medical assistance babysitting service travel agencies same day laundry service complete shopping arcade 24 hour room service special service में आपको safe deposit lockers दिया जाता है hairdresser की सब्विदा है beauty parlor है medical assistance subject आपको कोई problem है तो आप doctor बुला सकते है babysitting service है travel agencies है same day आपका laundry service आपको मिल जाएगा फिर पूरा complete shopping arcade है आप आपे shopping कर सकते है 24 hours room service की भी सुविदा है tavern bar and restaurant offers superb cuisine Indian Chinese and continental band in attendance आप देखें वहाँ पे bar restaurant भी है जहाँपे आपको बहुत लजीज खाना मिलता है बहुत ही tasty खाना Indian Chinese continental खाना मिलता है ठीक है garden park restaurant and bar अब garden park restaurant and bar भी है यहाँपे जहाँपे coffee shop for quick lunches snacks tea or coffee offers Indian continental and tandoori delicacies अब देखें आपका garden जो restaurant bar है वहाँपे coffee shop है जहाँपे आप lunch कर सकते है snacks खा सकते हैं चाय पी सकते हैं coffee पी सकते हैं फिर यहाँपे Indian continental और tandoori delicacies खाना मिलता है gold room banquet hall for large gatherings अब यहाँपे gold room है जो कि एक banquet hall है जहाँपे काफी सारे लोग एक साथ मिल के बैट के रह सकते हैं ball room convention hall where conferences can be arranged it can seat 500% अब एक ball room है जहाँपे conference होता है जहाँपे लगबग 500 लोग एक बार में बैट सकते हैं और क्या है यहाँपे राजा रूम ideal for small meetings for 35-40% अब एक राजा रूम है जहाँपर 35-40 लोग बैट के meeting कर सकते हैं tennis court well maintained hard court with tennis marker in attendance अब देखिये tennis court है जहाँपे आप tennis खेल सकते हैं swing pool है situated at missed pitchers surrounding under palm trees perfect place for relaxation and sunbathing यहाँपे sun होगा sun ठीक है तो swimming pool है पेड के बगल में वहाँपे आप relax कर सकते हैं sun बात ले सकते हैं धूप में बैट सकते हैं अब tariff भाड़ा क्या है room only एक हजार रुपया अब अगा dollars में देखे तो 22.52 dollars single room 1100 rupees 24.77 dollars deluxe double 1200 rupees or 27.03 dollars deluxe suits 2700 rupees or 60.81 dollars suits 2500 rupees or 56.31 dollars extra bed 225 rupees or 5.06 dollars child caught rupees 100 or 2.25 dollars ठीक है तो यह आपका भाड़ा है tariff है per day का या per night कह सकते हैं उसको आगे group tariff single occupancy AP 1130 or 25.25 dollars MAP 1040 rupees or 23.42 dollars EP 900 rupees or 20.27 dollars double occupancy दो जन होतो 1450 rupees AP के लिए या 32.66 dollars 1270 for MAP or 28.06 dollars 1000 for EP or 22.52 dollars the US dollar rates shown above are approximate based on present exchange rate of 44.40 10th March 2006 and are subject to change अब देखिए यह जब book लिखा गया था तब उस समय dollars का rate 44.40 था इसलिए इस तरह से conversion हुआ है 10th March 2006 अभी यह जो rate है वो काफी बढ़ चुका है तो यहां पर difference आएगा ठीक है अब जैसे यहां पर 1000 dollars रुप्या का 22.52 दिखा रहा है अभी मैं यह recording कप कर रहा हूँ यह recording जो हो रही है वो हो रही है 16th July 2019 ठीक है और अभी जो dollar का rate है उसके हिसाब से यहां पर आपका आएगा आज के date में जो dollar का rate है वो है 68.72 ठीक है तो उसे हिसाब से यहां पर होगा तो अगर मान लीजे एक एक dollar जो है वो हो गया 68.72 रुपीज तो उसे हिसाब से calculation होगा one bona fide tour conductor will be free for a minimum of 15 paying passengers in a group अगर 15 paying passengers है तो एक आपको tour conductor free में दिया जाएगा no service charge कोई service charge नहीं लिया जाता है या check in and check out time अब यह क्या होता है देखे जब आप किसी hotel में जाते हैं तो जब आप वहाँ पे जाते हैं तो वह होता है check in town और जब आपको hotel छोड़ना होता है तो वह होता है check out time ठीक है 12 noon reservation held till 6 pm unless late arrival indicated अब देखे 6 बहे तक reservation हो नहीं तो late arrival बोला जाता है foreigners have to pay their bills in acceptable foreign currency अब जो foreigners हैं वह जो पे करेंगे वह acceptable foreign currency पे ही देंगे कहने का मतलब मान लिजे कोई अगर out of India से आया है तो उसको इंडियन currency में पैसा देना होगा अब यह currency कैसे होगा तो आप currency convert कर सकते हैं जैसे मान लिजे अगर आप भारत में रहते हैं और आपको out of India जाना है आप जा रहे हो अमेरिका तो वहाँ पे rupees नहीं चलता है अमेरिका में वहाँ पे dollars चलता है तो आप इंडिया में बहुत जगा पे currency conversion होता है तो वहाँ जाके अगर आप rupees देंगे तो लोग आपको dollars दे देंगे credit cards accepted अब hotels में credit card accept हो रहा है American Express visa master cards dinners अब देखे यह सारे तरह के cards आप accept करते हैं तो इस तरह से सारा details है आगे देखिए dogs and pets are not allowed अब देखे बहुत सारे hotels का rule होता है वहाँ पे dogs pets यह से बलाओ नहीं होते हैं sometimes information comes from in-house schedules reservation charts etc for example study the reservation chart that appears below why and when will this be used अब देखिए कभी-कभी क्या होता है जो information आपको है वह आपको in-house मिलता है reservation chart दिया जाता है जैसे यहाँ पे reservation chart है देखिए और यह सोचिए कभ इनका इस्तमाल होगा यहाँ month है November का चीक है year 2006 यहाँ date है ठीक है रूम आपका यहाँ पे 15 एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस यारा बारा तेरा दीन हीर चौदा पंद्रा रूम है ठीक है ओर नंबर 101 वान दीन गिल रांजिश को दिया गया थिखिए तहto कि यहाँ पर कॉन सा रूम狗 गवध्डूम है सिंग्ल बेड रूम डिलिक्स बेडरूम है उसे साब से यहां पर दिया हुआ है ठीक है और यहां customer का नाम दिया गया है कि किस customer को कौन सा दिया जाएगा आगे देखें in text question 30.1 study the five dialogues given block नीचे पांच dialogues है जो मैं पढ़ूँगा आपके लिए है in each case indicate a which is aid is being referred to that is one brochure or two reservation chart or b is the information given correct ठीक है तो आपको बताना है कि यह क्या है number one receptionist or caller R for receptionist C for caller hotel imperial good morning caller could you tell me the checkout time please receptionist the checkout time is 12 noon oh but my flight is at three would it be all right if I check out a little earlier that is say 1 30 or so yes it should be possible and if an another guest is checking into your room you could keep your luggage in the lobby that sounds fine thanks receptionist you're welcome यहां पे earlier नहीं होगा a little later होगा ठीक है अब देखिए यह क्या है यहां पे reservation की inquiry की गई है ठीक है next receptionist and caller good evening can I help you good evening one of my friends is booked into your hotel it seems his flight is going to be delayed how long seems he won't be in before 7 pm will you keep the room till then since you have informed us we will otherwise we are strict about the 6 pm release what is his name and the dates he has been booked for give her gives her all the details ठीक है अब देखिए यहां पे क्या है information given correct वाला option आएगा ठीक है आगे देखिए next जो question है next hotel imperial good afternoon good afternoon I would like to book a room for 5 days sometime next month could you tell me what the daily rate is its rupees it is 10000 for a single room and 1100 for a double room customer 1000 okay thank you you're welcome अब यहां पे क्या है यह ब्रॉशर information है ठीक है ब्रॉशर से देखके rate chart बताया जा रहा है next hotel regent good morning good morning I wanted to find out work if Mr. J. Grover has checked in Mr. Grover yes he checked in this morning he is in room 103 103 thank you very much अब यह क्या है यह आपका reservation से यह information मिलेगा आप reservation chart से किसको receptionist को reception Mr. Bhatia reception good morning this is Raj Bhatia from 105 I have received a call from my office this morning they would like me to stay here for three more days I wonder if it is possible for you to extend my booking it should be possible let me check the booking situation would you hold on the line please yes that will be all right just a moment we might ask you to change the room though would that be acceptable oh yes no problem thank you so much अब यह भी जो है यह भी आपका reservation है ठीक है तो अलग-अलग situation में जो receptionist है उसको अलग-अलग information लएगा answer देने के लिए इस तरह से आप 123 करके exam में answer लग देंगे चली आईए अब हम आए करते हैं 30.2 flight schedules railway timetables etc अब देखिए hotel में बहुत बार ऐसा होता है कि customers बोलते हैं कि उनको आप flight ticket book करना है या railway ticket book करना है या उनको flight railway से related जानकारी चाहिए तो यह information भी receptionist के पास होना चाहिए the hotel receptionist has to very often answer inquiries about flight timings and rail journeys बहुत बार flight timings और rail journeys इसके बारे में receptionist से पुछा जाता है if the receptionist also happens to be a senior official personal assistance as it is very often the case in small offices she has to make the arrangements for his rail or air travel अब देखिए जो छोटे-छोटे office होते हैं उसमें जो receptionist होती है वो आपका जो senior है senior officials उनके personal assistant भी होती है वो PA का और receptionist का दोनों काम करती है तो बहुत बार उसको अपने senior के लिए rail ticket air travel यह सब के लिए K-P arrangements करना पड़ता है To be able to do it she should know how to read the flight schedule and the railway time table अब यह करने के लिए जो receptionist है उसको यह पता होना चाहिए कि flight schedule और railway time table इसको कैसे पढ़ा जाता है कैसे समझा जाता है The visitors too may often seek her assistance in reading this आप जो visitor है और वो क्या करते हैं कि बहुत बार रिसेशने से railway time table और flight schedule समझने के लिए inquiry करते हैं पूछते हैं मदद मांगते हैं तो यह flight schedule देखते हैं पहले Here are some tips to interpret flight schedules अब यहां पे कुछ tip है वो आप देखिए ठीक है जिससे आपको पता चलेगा कि flight schedule जो हम लोग air travel करते हैं एरो प्लेन से करते हैं उसको कैसे देखा जाता है The flight numbers are given at the top of every column हर एक column में उपर में flight number दिया रहता है Right below these numbers the aircraft type is mentioned as AB3 stands for Airbus A300 737 stands for Boeing 737 747 for Boeing 747 FKF for Fokker friendship and HS7 or 748 AVRO ठीक है इस तरह से aircraft का क्या type का aircraft है वो रहता है Below these are given the days on which particular flight operates D stands for daily and the numbers for the days of the week For example if it is 124 it indicates that the flight is available on Monday Tuesday and Thursday ठीक है तो अगर D रहा मतलब daily रहेगा या number रहेगा जैसे 124 अब जैसे 1 Monday के लिए होता है 2 Tuesday के लिए अब 4 क्या है Thursday के लिए तो इसका मतलब यह जो flight है जिसमें 124 लिखा है वो Monday Tuesday Thursday को ही जाती है बाकी दिनों को यह नहीं जाती है D and A along the sides of the center column stands for departure and arrival respectively अब D मतलब कितने बज़े वो जाएगी A मतलब कितने बज़े पहुँचेगी The hours are written clockwise 100 to 2400 ठीक है clockwise हिसाब से hours लिखा रहता है कि क्या time पे जाएगा जैसे माली जी अगर दुपहर को ढई बेज जाएगा तो 14.30 लिखा रहेगा अगर arrival माली जी साम को 8 बजे है तो 20 इस तरह से लिखा रहेगा ठीक है 20 कॉलाउन 00 With the help of these tips it should be easy for you to read the flight schedule अब यह सब आप अगर आपको tip का idea है तो flight का schedule आप आसानी से देख सकते हैं हाला कि अब बहुत सारा applications आचुका है तो आप वहां से भी देख सकते हैं Now if you were asked to find out which flights goes to Bangalore from Delhi or Calcutta to Madras and Madras you will see that there is a daily flight from Delhi IC 403 which departs at 900 hours मतलब सुबह 9 बजे and reaches Bangalore at 1130 hours मतलब साड़ी 11 बजे सुबह There are two flights from Bombay IC 407 and IC 105 and there is a direct flight from Calcutta also that is IC 271 तो इस तरह से आप देखेंगे कहा से कहा जाना है Bangalore से Delhi, Calcutta या Madras तो आप वहां पे देख पाएंगे कि अलग-अलग days पे अलग-अलग times में कितने बजे की flight है, कितने बजे पहुँचेगी ठीक है यह सारे details आपको वहां मिल जाएगा Similarly, you can read the railway time table and answer inquiries, make bookings अब इसी तरह से आप railway time table भी पढ़ सकते हैं inquiry कर सकते हैं, booking कर सकते हैं अब applications आ जाने के वाज़से यह बहुत आसान हो गया बस आपको यह select करना है आपको कहा से कहा तक जाना है, कितने तारीक को जाना है, आपको train number दे देता है, वहां पे आपको कौन सा चाहिए, sleeper चाहिए, AC में चाहिए सारा information आपको एक एक click पे मिलता जाएगा, in the railway time table, the days on which a particular train is available are mentioned in one of the top columns, ठीक है, अब जो railway का time table है, इसमें यह दिया रहता है, कि top column में कि वह कौन कौन से दिन जाती है, if this information about a particular train, for example, 20 देहरादून express is not mentioned in any of the top columns, that means that it is a daily train and operates on the route detail in the table, अब माल लीजे, एक train के example लेता हूँ, 20 देहरादून express, यह अगर top column में इसके बारे में नहीं लिखा है, तो इसका मतलब यह हर रोज चलती है, it's a daily train, ठीक है, next 30.3, important forms and documents, अब देखे, क्या-क्या important forms होते हैं, क्या-क्या documents होते हैं, जो receptionist के पास होनी चाहिए, some offices and hotels keep a register at the reception, अब कुछ office में और hotels में, जो reception होता है, वहाँ प एक register रहता है, all the incoming visitors are supposed to write their names, address, etc. in this register, अब जितने भी visitors आ रहे हैं, उनको अपना नाम, पता, इस address में लिखना होता है, what purpose does it serve, अब इससे क्या होता है, यह हम लोग क्यों लिखवाते हैं, receptionist क्यों बो office keep a record of all the incoming visitors, इससे क्या होता है, कि जो office है, इसमें जितने भी visitors आते हैं, उन सबका record रहता है, it is called the register of callers, अब यह क्या है, आपका register of callers है, it is maintained by the receptionist, अब यह कौन maintain करता है, receptionist maintain करती है, there are a number of other documents and forms which a receptionist constantly needs, और भी दूसरे तरह की documents होते हैं, forms होते हैं, जो की receptionist को बार बार का आता है, these are message forms, अब यह क्या है, message form होता है, reservation voucher होता है, registration form और C form, internal telephone directory, early morning call sheet, flight schedule, railway time table, ठीक है, तो इस तरह से यह होता है, इस सब कुछ कुछ चीज हम लोग आए के वीडियो में पढ़ चुके हैं, तो जो student हमारे वीडियो को लाइन से पढ़ते हैं, उनको यह detail में पता होग आगे देखिये, the receptionist needs these forms and documents to, a. do her job efficiently and b. help the smooth functioning of the office or hotel, अब जो receptionist है, उसको यह सारे forms, documents चाहिए होते हैं, ताकि वो अपने काम को अच्छे से कर सके, और जो office है, hotel है, उसका काम आराम से होता रहे है, She has to maintain and regularly update these documents, example, internal staff directory, अब उसको यह सारे documents को regularly update करना चाहिए, maintain करना चाहिए, उधारन के रूप में internal staff directory होता है, तो चिसमें changes आते रहते हैं, She should always make the entries, example, in the message form and the reservation voucher, in neat and legible handwriting, अब जो भी आपके forms है, message form होगा, reservation voucher होगा, यह सब में, उसको अच्छे handwriting में, सही तरीका से entries करते रहना चाहिए, अब सही तरीका से लिखने से क्या होता है, कि receptionist जब बाद में उसको खुद पढ़ेगी, तब भी उसको आराम रहेगा, या दूसरे लोग जब उसके instruction को पढ़ेंगे clearly, तब वो उस सही तरीका से काम कर पाएंगे, Samples of some of these documents are given in the following pages, अब हम लोग यह जो documents के बारे में बात किये हैं, इनका samples देखेंगे, तो आएए देखते हैं, सबसे पहला है register of callers, अब जो लोग call किये हैं, उनका register होता है, ठीक है, callers का register, This is a register in which all the callers have to write their names, addresses, purpose of visit, date and time of arrival, अब यह register क्या है, इसमें जितने भी लोग आये हैं, वो अपना नाम लिखेंगे, नाम, पता, कितने बज़े आये हैं, क्यों आये हैं, purpose क्या है, time of departure कब जाएंगे, If a caller represents a firm and has a visiting card, then his cards can be attached to the register, अब माल लिजे जो caller है, जो visitor है, वो किसी office से आया है, तो उसके पास एक visiting card अगर होगा, तो उस visiting card को हम लोग वहाँ पे attach कर सकते हैं, अब देखेंगे, यहाँ पे दिया है, 15 में 1989, 15 में 1989, जेके शर्मा, VM Electronics, साड़े 10 बज़े का arrival है, क्यों आया हमारा बज़े, तो देखिए, कितना तारीक को कौन है, कहां से आया है, कितने बज़े आया है, क्यों आया है, कितने बज़े गया है, यह सारा चीज मिंटेन करना चाहिए, आगे देखिए, next message form, अब message form, इसके बारे में भी हम आगे clearly पढ़ चुके हैं, आगे के वीडियो मे तो जो student videos line से देख रहे हैं, उनको clear है, अब माली जे कुछ student है, जो की line से नहीं देख पा रहे है, तो उनके लिए मैं बोलूँगा, आप हमारा WhatsApp number उपर दिया हुआ है, आप उसमें message कर सकते हैं, और एक बहुत ही simple तरीका है, हमारा pen drive classes का भी options है, तो अगर आप pen drive classes लेना चाते हैं, जहाँ पर आपको line से सारा videos मिल जाए, तो इसके लिए आप उपर दिये हुए number पर contact कीजे, आपको सारा details वहाँ पर दे दिया जाएगा, तो आईए message form के बारे में देखते है, a receptionist frequently needs these forms, because however good her memory may be, she may not remember all the messages which have to be passed on to different person, she can conveniently note down the message on this form, अब देखिए जो receptionist है, उसके पास message form होना चाहिए, क्योंकि वो कितना भी तेज़ दिमाग की होगी, लेकिन उसको सारा message याद नहीं होगा, अब मालिजे एक office में पूरे दिन में अगर 15 message आता है, अलग-अलग लोगों के लिए, ठीक है, अलग-अलग लोगों से, तो अगर वो message form में लिखेगी नहीं, तो personally सारा चीज याद रखना possible नहीं है, तो message form कैसा होता है, यह message to, किसके लिए message है, department, कौन से department का है, from, कौन message दिया है, phone, address, उसका phone number, address, date, कब message आया, कितने बज़े आया, time received, received by, कौन message लिया है, उसके बाद message, message में क्या बोला गया था वो, और signed, जो message लिया है, वो अपना office chief में, दो, तीन receptionist है, तो सबका detail होना चाहिए, कि कौन ये काम किया है, ताकि पता रहेगा, अब message form के बारे में, clearly आये के वीडियो में है, तो आये आगे बढ़ते हैं, next है reservation voucher, अब ये क्या होता है, sometimes hotels give or send reservation vouchers, instead of letters or reservation cards, after the booking has been confirmed, कभी-कभी जो hotel होते हैं, वो या तो देते हैं, ठीक है, क्या reservation voucher, ठीक किसके जगा letter या reservation card के जगा, जब आपका booking confirm हो जाता है, the guest shows this voucher at the reception when he or she comes to stay in the hotel, अब जब guest जो आपका visitor है, वो hotel में आता है, तब वो उस voucher को दिखाता है, ताकि वो उसको वहाँ पे रहने मिला जा सके, it also means that the guest has already paid the agent or hotel for the room, इसका मतलब ये भी होता है कि जो guest है, वो या तो किसी agent को या hotel को इस room के लिए पहले से पैसा दे चुका है, the receptionist who looks after booking also has to fill in these voucher and send them ahead for further action, आप यो receptionist है, उसको booking के साथ-साथ ये vouchers भी भरना पड़ता है और आगे भेजना पड़ता है ताकि काम अच्छे से हो सके, reservation voucher, पार्क होटेल, होटेल का नाम 15 Parliament Street, New Delhi, 110001, address दिया है, we are pleased to confirm the reservation for, किसका reservation हुआ है, Mr., Mrs., Miss, माली जी अगर मेरा रहता तो Mr. रगुनाथ जैसवाल address और company, माली जी company लिखते है, ठीक है, तो इस तरह से आप यहाँ पे लिख सकते हैं, ज्ञानकक्ष ठीक है, Educational Institute ठीक है, designation, अब मैं यहाँ का ओनर हूँ तो ओनर, arrival date कितने तारीक को आ रहा हूँ, कितने बजे आ रहा हूँ, departure कितने तारीक को होटेल से जाऊंगा, कितने बजे, room requirement, कितना room चाहिए, क्या rate का, क्या price का, billing instruction कुछ है तो, mode of reservation, कैसे हम पैसा दिये है, remarks कुछ है तो, booking received from, अब booking कहां से आया है, name, address, telephone number, reservation manager, वो सारा details यहां पर रहता है, तो इस तरह से यह booking होती है, बहुत ही आसान होती है यह, ठीक है, Delhi's best located luxury hotel, फ्रॉंसा, पार्क hotel, पार्क hotel, जहां भी आपको मिलेगा, अगर आप five star वाले में जा रहे है, तो बहुत ही आरामदायक होता है, आगे देखे, next is reservation form or C form, when foreigners come to stay in a hotel, they are asked to fill in the C form and not the usual registration form, which other guests have to fill in, अब देखे, जब कोई foreigner आपके यहां आता है, ठीक है, तो उसको normal form नहीं दिया जाता है, ठीक है, उसके लिए C form होता है, जो कि usual registration form से थोड़ा अलग होता है, अब जो C form है, उसमें जो tourist है, उसका पूरा details रहता है, उसका passport number रहता है, permanent address रहता है, it also helps the government keep a count of the tourists coming into a country, since the first copy of this form is sent to them, अब देखे, इससे क्या होता है, सरकार को, government को यह भी पता रहता है, कि देश में, कि इतने tourist आ रहे हैं, क्योंकि यह जो form है, इसका first copy हम लोग सरकार को भेजते है, C form कैसा होता है, यह देखे, पार्क होटेल, address, date, time, C form number, form number, date, time रहेगा, room number, कौन सा room number दिया गया है, name में surname first, जैसे रगनाथ जैस्वाल है, तो मैं यह लिकूंगा, जैस्वाल रगनाथ, address, nationality, passport number, place and date of issue, date of arrival in India, इंडिया कब आया, proposed duration of stay in इंडिया, इंडिया में कितने दिन रहना है, arrive from, कहां से आया, proceeding to, यहां से कहां जाएगा, whether employed in इंडिया क्या भारत में नहुपरी करता है, number, date and office, उसका number, date और office of issue certificate of registration if any front office manager, तो उसका काफी details हम लों क्या ले लेते हैं, ताकि भविष्य में कोई problem ना हो, आगे देखिए, five, internal telephone directory, अब देखिए, हर एक office का internal telephone directory भी होता है, तो आई यह उसके बारे में देखते हैं, it is an extremely important document for the receptionist, अब receptionist के लिए यह बहुत ही important document है, ठीक है, क्योंकि आपको कोई call किया, आप कही call करते हो, आप बोलते हो मुझे इस department में बात करता है, तो receptionist क्या करती है, उस department में आपका call transfer कर देती है, तो transfer करने के लिए उसको इस department का number पता होना चाहिए, ठीक है, पहले A, B, C, D, E, F, इस तरह से सबका नाम रहता है उसमें, अब देखे, जो receptionist है, उस तो extension number पूरा याद होना चाहिए, लेकिन उसका उससे गल्टी ना हो, इस लिए उसके सामने अगर list लगा रहेगा तो यह better रहेगा, अब जो receptionist है उसको यह directory हमेशा अपडेट करता रहना चाहिए, क्योंकि माल लिए आज कोई वैक्ति किसी एक department में होच सकता है फिर वो दूसरे department में चला जाए, चिंजेज आ सकती है अब देखिए यहाँ पर डिरेक्टरी का एक्जामपल दे रहा हूँ, British High Commission, British Council Division, New Delhi, Office Telephone Extension Numbers, Office Telephone Number, अब यह Office Telephone Number 3814-01-382-004-3833946 ठीक है अब यह extension है यह नाम है, तो किस नाम में अगर मालेज़े कोई आपको फोन करके बोलेगा कि मुझे बेकर से बात करना है तो इससे extension 114 है, ठीक है यहाँ पर आप देखिए पहले A है फिर B है, यह देखिए लाइन से B, C, D, फिर EFG उसे इसाब से यह लाइन से सारा टेबल पर रखा रहता है समझे यह देखिए तो बहुत सारे यहाँ पर नाम्स थे ठीक है यहाँ पर नाम है बहुत लोगों का उसके पाद extension नामबर है, अब देखिए कोई को डिरेक्टरी में उसका designation भी है कि यह व्यक्ति किस और पर काम कर रहा है जैसे टेलफोन extension Mr.Abraham's manager नमबर है यह तो इस तरह से नाम designation फिर extension नमबर तो अलग अलग जगा पर अलग अलग तरह से यह इस्तेमाल किया जाता है अब देखिए Early morning call sheet अब बहुत जगह पर क्या होता है न कि बोला जाता है कि मुझे सुबह इतने बज़े उठा दी जाएगा तो उसके लिए call sheet बनाया जाता है तो वह कैसा होता है देखिए This is a sheet of paper on which the receptionist notes what time guest want the early morning call that is at what time they want to be woken up and whether they want tea or coffee and or newspaper The receptionist doesn't need to note the names of the guests their room numbers are sufficient अब देखिए बहुत लोग होटेल जाते हैं तो वो लोग बोल जाता है reception में कि इतने बज़े मुझे उठा दीजएगा और मुझे सुबह उठने के बाद चाहे चाहिए या coffee चाहिए या newspaper चाहिए तो वह सारा information दिया जाता है तो वह receptionist पेपर में लिखे रखती है ठीक है अब यहां पर को नाम का जरूवत नहीं होता है वो सिर्फ रूम नंबर लिखती है कि इतने रूम नंबर में इस तरह से करना है तो देखे चौदा अगर दोजाए यह टाइम लिखा हुआ है कि सुबह साड़े चाहँ बज़े रूम रहेगा उसे हिसाब से लिखेंगे ताकि उसको अच्छे से सर्विस मिल सके देन ट्रावल गाइड दे गेस्ट एन विजिटर ओफन आस्ट रिसेप्शनिस्ट फॉर इन्फरमीशन अन ट्रावल अब जो गेस्ट होते हैं या विजिटर होते हैं वह बहुत बार जो रिसेप रिसेप्शनिस्ट है उसके पास एक कॉपी होना चाहिए फ्लाइड शेडियूल का रेल्वे टाइम टेबिल का ताकि जब जरुवत पड़े उसका वह इस्तमाल कर सके दो होटेल रिसेप्शनिस्ट केन इवन कीप कॉपी ऑफ दे वीक्ली ट्रावल गाइड पबलिज इन सम नियुस्पेपर्स नियर हर डेस्ट इस विल गिव हर दे लेटिस इन्फरमेशन और ट्रेल बाइयर रेल एंड रोड आप जो रिसेप्शनिस्ट है उसको वीक्ली ट्रावल गाइड भी अपने पास रखना चाहिए जो कभी-कभी नियुस्पेपर में छपता है ताकि उसको जो लेटिस इन्फरमेशन आए एयर ट्रावलिंग, रेल ट्रावलिंग और रोड ट्रावलिंग उसके बारे में इंफरमेशन रहे पता रहे है ठीक है चलिए आएब हम लों 30.4 स्टार्ट करते हैं एमर्जेंसी सर्विसेस के बारे में आप देखेंगें अच्छिडेंट्स, थेफ्ट, फॉल्डप्स, फॉयर, शूट आउट्स इसेटरा आप देखेंगें अच्छिडेंट्स हुआ, छोरी फॉयर, आग लग जाना, शूट आउट हुआ तो यह सब क्या है इन दिनों सुनने में नहीं आता है ठीक है लेकिन जो receptionist होती है, अगर कोई emergency situation आता है तो उसको यह सब समालना पड़ता है, उसके लिए अब उसके पास नंबर होना चाहिए जैसे police का नंबर होना चाहिए, fire brigade का नंबर होना चाहिए, ambulance का नंबर होना चाहिए ठीक है, accident, trauma service, centralized, ठीक है यह सारे numbers है आईए, अब हम लोग कोई dialogues देखते है, dialogue practice करते है Emergency service, operator है, ES operator है, hospital operator है, emergency service, ES stands for operator, dials 102, 102 किसका नंबर है, ambulance का operator, dials 102, yes, the Central Institute of English needs an ambulance immediately, there has been a major accident, our number is 71131, अब operator बोलता है कि Central Institute of English में एक ambulance की जरुवत है, यहां पे एक बहुती बड़ी दुरगटना हुई है, accident हुई है, और अपना नंबर देता है, 71131, ES operator, I'll connect you to the nearest hospital in Tarnaka, please hold on, ठीक है, emergency service operator बोलते है कि, जो nearest hospital है, Tarnaka का, वहां पर मैं आपका line connect करता हूँ, क्रिपया, प्रतिक्षा करें, operator, Tarnaka hospital, this is from CIEFL 71131, two large ambulances should be sent immediately, 20 people have been injured and immediate medical attention is required, अब operator बोलते हैं, यह Tarnaka hospital है, यह मैं कॉल आपको Central Institute of English Foreign Language, CEIFL 71131 से बोल रहा हूँ, यहां पर दो बड़े ambulance की जरुवत है, एकदम तुरंत, 20 लोग बुरी तरह से घायल हो चुके हैं और उनको medical attention की जरुवत है, hospital operator, your address please, आपका address क्या है, operator, the Central Institute of English, along Osmania University Road, please instruct your driver that the main gate of CIEFL is at the fork of Osmania University Road, and the new Ali Jung Road, ठीक है, address देता है operator, hospital operator, this should do, the ambulance will be there in 5 minutes time, अब hospital operator बोलता है कि जो ambulance है, वो 5 minutes में आप तक पहुँच जाएगा, और इतने address से काम हो जाएगा, operator, the faster the better, thank you very much, जितना जल्दी आएगा, ambulance उतना अच्छा है, धन्यवाद, sometimes the required are more routine, but they are also important for good business and efficient management, अब कभी-कभी क्या कुछ-कुछ ऐसे requirement होते हैं, जो बार-बार होते हैं, ठीक है, तो अच्छे से business चलाने के लिए, आपको वो सब काम time से करना चाहिए, आएए, dialogue practice करते हैं, dialogue practice special service, अब कुछ special service के बारे हैं, बात करते हैं, Mohan dials 173, hello operator, this is Mohan Diwan from 253-201, I have a favor to ask, अब Mohan phone करते हैं, operator को बोलते हैं, कि मैं Mohan Diwan बोल रहा हूँ, अपना number देते हैं और बोलते हैं, मुझे आपसे कुछ पूछना है, exchange operator, yes, how could I help you, हाँ, मैं आपकी किस तरह शाहता कर सकता हूँ, Mohan, you see, I have the morning flight to catch to Trivandram, I am a heavy sleeper, and there is no one at home to wake me, could you be my morning alarm, अब Mohan बोलते हैं कि देखिये मुझे सुबा Trivandram जाने के लिए, एक flight पकड़नी है, ठीक है, और मैं बहुती गहरी नीन सोता हूँ, और मुझे घर पे कोई भी उठाने वाला नहीं है, तो क्या आप मुझे सुबा उठा देंगे, exchange operator, most certainly, at what time is your flight, हाँ, जरूर, आपका जो flight है, वो कितने बजे का है, Mohan, 4.05 hours, horrible time for a plane to take off, don't you think, सुबा चार बजे, यह बहुती अजीब समय नहीं है, बहुती बेकार समय नहीं है, एक plane का take off करने के लिए, exchange operator, well, how far are you from the airport, आप airport से कितनी दूर रह रहे हैं, a taxi does it in about half an hour, taxi से आदे घंटे लगते हैं, okay, I'll wake you up at three then, ठीक है मैं तीन बेचे आपको उठा दूँगा, that will give you enough time to wash and breakfast, good night and have a good sleep, तो आपको काफी समय मिल जाएगा कि आप हात मुदो लें, कुछ खा लें, अभी सो जाईए, अच्छी नीद हो आपकी, मोहन, thanks a heap operator, that's a big load of my mind, good night, वो उनको धन्यवाद कहते हैं और उनको भी शुबरात्री बोलते हैं, अब चलिए, dialogue analysis देखते हैं, 30.5, For an emergency service, the following step should be strictly followed, अब emergency service में आपको यह step follow करना है, Dial 100 for police, 101 for fire and 102 for ambulance immediately, Police को call करना है तो 100 call कीजे, fire brigade 101, ambulance को 102, Give the service you need to the exchange operator immediately along with your telephone number, अब देखिये, आपके telephone number के साथ, आप exchange operator को तुरंद बताएं कि आपको क्या service चाहिए, When connected with the right emergency authority, give them your address and any other useful information to direct them, जैसे ही आपका सही authority से, जहां पर आपको call करना है, वहां पर call connect हो जाएगा, तो अपना address दीजे और उनको information दीजे जिससे काम बन सके, While giving directions, it is best to, जब आप directions देंगे, कैसे आना है, आपको क्या जीच का ध्यान रखना है, Refer to some landmark nearby, आप landmark के बारे में बताइए, जैसे अगर आपको मेरे institute आना है, तो मैं क्या बोलूँगा, ज्यानकेक्स educational institute, यह हावरा West Bengal में है, हावरा station से 5 मिर्ट दूर, ठीक है, अब nearest जो police station है, वह है गोलाबाडी police station, वहाँ से आप अगर सौ कदम चलेंगे तो आप मेरे institute पहुच जाएंगे, Example, CIEFL is a little after arts college at the fork of the road, the place is next to Sangeet Theater near the big tower, this school is at the foot of Berla Temple Hills to the right of the temple if you are coming from Nampalli, अब देखे, अलग-अलग रहर से route बता दिया गया है, mention the approximate distance between the two places, अब एक जगा से दूसरे जगा पे जो आना है, वहाँ पे कितना time लहेगा, कितना distance है वह बताना है, give approximate time taken to travel by a particular vehicle between two places, अब दोनों जगा के बीच में जो travel करना है उसमें कितना समय लहेगा यह बताना है, give the complete postal address, अब address पूरा देना चाहिए जिससे आसानी से खोजा जा सके, आगे देखिए, the second dialogue concerning morning alarm was an instance of special service the exchange gives to the public, among those you may often need are, अब देखिए, अब जो second dialogue आप पड़े थे उसमें क्या था morning alarm की सुबा उठाना है, अब देखिए यह कोई emergency service नहीं है, यह एक special service है, ठीक है जो कि लोगों को दिया जाता है, अब उसके लिए आपको क्या-क्या number पता होना चाहिए, 197-Directory Inquiry, numbers, names, addresses not found in directory inquired here, 176-Special Information, games, exhibition in the city, 174-Time, told in English, 173-Morning Alarm, to wake up subscribers, 182-STD complains about not getting long distance calls, 185-Phonograms booking, telegrams by phone in English, तो इस तरह से यह सारे आपको helpful होंगे, this is a list of the most important and commonly used ones, in all these cases, only particular details regarding the service needed to be mentioned, ठीक है, आगे देखिये, 30.6- Using visual language, make a list of such visuals that you notice in office, hospital, railway station, airport, road, etc. Why do you think these, they are so popular? आप देखिये, visual language भी होता है, जहांपे बोला नहीं जाता है, science से लोग चीजों को समझ जाता है, ठीक है, जैसे वो आपको office में, hospital, railway station, airport, roads, यहांपे आपको बहुत सारे boards में लेंगे, अब यह क्यों जरूरी होते हैं, often people approach the reception desk asking for direction, an accurate knowledge of the layout of the office or hotel is therefore essential, having access to the ground plane or map helps her in her job, अब मा लेजे, आपको कहीं जाना है, आप reception में जाके पूछे कि यह जगा कहां पर है, ठीक है, तो जो reception में lady है, या जो आदमी है, उसके पास एक map अगर होगा, तो उसको काफी help मिलेगा आपको बताने की किस तरह से आप जा सकेंगे, अब क्या-क्या visual language होता है, दिखे, यह image का मतलब है a cocktail lounge, this is for a car park, यह restaurant में use होता है, यह lift और elevator में, wheelchair accommodation is available, no smoking zone, lost property, post office or letter box, car hair office or desk, taxi cab, luggage, porters, telephone, gift shop, coffee shop, ठेक है, तो इस तरह से यह होता है, आगे, study the ground plan, gives below, and check whether the directions given by the receptionist are correct or not, अब देखे, यहाँ पर ground plan है और देखना है कि जो receptionist आपका information दे रही है वो सही है या नहीं, जी, ground plan, our receptionist, where can I get my hair done, मैं अपने बाल कहा कटवा सकता हूं, in the hotel itself, right here, go along the corridor here, beside the desk, turn left at the end, the parlour is the second on the left, hotel में ही, एकदम वहाँ पर, corridor में आप सीधा जाएए, desk के बगल में, फिर आप left लीजे end से, ठीक है, जो parlour है वो दूसरा ही है, can you tell me where the coffee shop is, क्या आप मुझे बता सकते हैं coffee shop का है, certainly, go straight down and turn left, the coffee shop is at the end of that corridor on your right, आप सीधा जाएए, फिर buying हुम ये, उसके बाद आपके दाहिने में, आपको एकदम अंत में coffee shop मिलेगा, I want to make a telephone call, where should I go, मुझे एक telephone call करना है, मैं कहा जाऊ, go along the corridor facing the main entrance, the pay phones are to your right, आप corridor से आप main entrance के तरफ जाएए, और जो pay phones है, जहां से आप call कर सकते हैं, पैसा दे के वो आपके दाहिने तरफ पड़ेगा, could you tell me, where the game room is, क्या आप मुझे पता सकते हैं कि game room कहा है, certainly, you will have to go straight down that corridor, and take the last turn to the left, the game's room is right at the end, after the pool, ठीक है, आप एकदम सीधा जाएए, corridor पे ठीक है, और जो last turn है left में वो लीजे, ये game room जो है, वो वहीं पर है, pool के बाद, आपके दाहिने तरफ, चलिए आईए, अब हम लोगी important question and answers करते हैं इस chapter का, what are the qualities of a receptionist, अब जो receptionist होती है, उसके क्या-क्या qualities होने चाहिए, a receptionist must be presentable, alert, polite, tactful, efficient, and able to handle every situation, as well, to satisfy the guest and visitor, अब जो receptionist है, वो presentable होनी चाहिए, हर चीज को ध्यान से सुने, polite हो, बात करने का तरीका अच्छा हो, चीजों को समझे, अच्छे से काम करे, चैसा भी situation हो, guest का, visitor का, उसको वो समझ कर, उनके problems को solve करे, उनको सारा answers दे, from where a receptionist gets information, अब receptionist को information कहां से मिलता है, a receptionist gets information, from leaflets, guides, brochures and other print material, receptionist को information leaflets से मिलता है, guides से मिलता है, brochures से मिलता है, अब दूसरे तरह के, print material से मिलता है, how flight schedule can be read, अब जो flight schedule होता है, उसको कैसे पढ़ा जाता है, a flight schedule can be read as follows, flight schedule को इस तरह पढ़ा जाता है, the flight numbers are given at the top of every column, हर एक column के उपर, ठीक है, हर एक column के उपर आपको क्या मिलेगा, flight number मिलेगा, the aircraft type is mentioned right below these numbers, अब नंबर के नीचे, aircraft का किस प्रकार का है वो रहता है, जैसे अगर लिखा रहा, AV3, stands for Airbus A300, 737 for Boeing 737, 747 for Boeing 747, FKF for Fokker Friendship, and HS7 for 748AVRO, below these the days are given on which a particular flight operates, D stands for daily, and the numbers for the days of the week, अब देखे, D मतलब क्या होता है, daily यह flight चलता है, अब numbers दिया रहेगा, तो पता रहेगा कि week के कौन कौन से दिन यह flights चलते हैं, ठीक है, next example, 1, 2, 4, it indicates that a flight is available on Monday, Tuesday, Thursday, कहने के मतलब क्या है, Monday stands for 1, Tuesday stands for 2, Wednesday stands for 3, Thursday stands for 4, Friday stands for 5, Saturday stands for 6, and Sunday stands for 7, तो जो number दिया रहेगा, उस number के हिसाब से हम लोग इसको समझेंगे, यहाँ पर दिया है, 1, 2, 4, 1 means Monday, 2 means Tuesday, and 4 means Thursday, ओके, Along the sides of the center, column D and A stands for departure and arrival, D for departure, कितने बज़े जाएगी, flight take-off करेगी, arrival, कितने बज़े flight, land करेगी, पहुँचेगे, Hours are written clockwise, 100 to 2400 hours, चीक है, कहने का मतलब, मालीजे मैं लिखूँँगा कर, शाम को 5.45 में train जाएगा, तो मैं लिखूँँगा, 17.45 is your departure time, मालीजे reach है, रात को 9.35 में, 21.35 is your arrival time, चीक है, तो इस तरह से यह होता है, आगे देखे, make a list of the documents, and forms needed by the receptionist, अब receptionist को, क्या-क्या documents, या क्या-क्या form की जरुवत होती है, वो आप बताईए, the documents and forms needed by the receptionist are, message form, reservation voucher, registration form, or C form, internal telephone directory, early morning call sheet, flight schedule, railway time table, ठीक है, यह सारे के बारे में, हम लोग डीटेल में आगे पढ़े थे, और इसके बाद भी हम लोग यह के करके डीटेल में पढ़ेंगे, Why a receptionist needs forms and documents, एक receptionist को forms and documents की जरुवत क्यों होती है, a receptionist needs forms and documents for, doing a job efficiently, smooth functioning of the office or hotel, ताकि वो काम को अच्छे से कर सके, और office or hotel में, वो smoothly सब चीज को करते हैं, कि उसको कोई recovered ना हो, आईए, describe the following, अब इन सब के बारे में हम लोग को बताना है, आगे के वीडियो में हम लोग इसके बारे में पढ़े हैं, register of callers, message form, reservation voucher, reservation form और C form, internal telephone directory, आईए एक एक करके यहां पे छोटे रूप में पढ़ते हैं, detail में आगे के वीडियो में हम पढ़ा हैं आपको, register of callers, it is a register in which all the callers have to write their names, address, purpose of visit, date and time of arrival, if a caller represents a firm and has a visiting card, then his card can be attached to the register, आप देखे, register of callers में क्या है, कि जितने लोग आपके office में आएं, या आपके hotel में आएं, उनका नाम, पता, वो क्यों आएं हैं, कितने तारीक को आएं हैं, कितने बजे आएं हैं, यह साहर शिज लिखना है, अगर जो caller है, वो किसी company से आया है, किसी firm से आया है, तो हम लोग उसको भी register के संग attach कर सकते हैं, ताकि उसका visiting card उसके detail को बता सके, Message form, Message form is needed by a receptionist very frequently, as despite having a good memory, she may not be able to remember all the messages have to be passed on to various persons, In message form, she can easily note down the message, आप देखें, Message form में क्या है, customer call करता है, और बताता है, कि मुझे इस वेक्ति से बात करना है, या कोई भी call करके आपको कुछ information देता है, या office में आके कोई information देता है, तो आप क्या करते हैं as a receptionist, आप उस सारे message को लिख के रखते हैं, कि किसके लिए message है, कौन दिया है, क्या purpose है, ताकि उस वेक्ति तक आप उसकी बातों को पहुंचा सकें, reservation voucher, reservation voucher are given or sent by the hotel sometimes, instead of letter of reservation cards, after confirmation of booking, the guest shows this voucher at the reception when they come to stay in hotel, it also shows that the guest has already paid for the room, reservation voucher क्या होता है, मान लेज़े आप hotel पहले से book करके रखें, तो आपको letter of reservation card के जगह, reservation voucher भी भेजा जा सकता है, booking confirmation होने के बाद, आप जब hotel जाएंगे जो guest hotel जाएगा, तो वहाँ पे वह voucher को दिखाएगा, तो उसमें लिखा रहेगा की पूरा पैसा दिया गया चुका है, अब उसको room allot करना है इतने तारीक को, reservation form और C form, C form is filled in by the foreigners, who come to stay in hotel, C form gives the complete detail of the foreigner, that is his passport number and permanent address, also this form helps the government keep account of the tourists, coming into a country as the first copy of this form is sent to them, अब देखें reservation form या C form, यह किसके लिए होता है, foreigners के लिए, जो foreign travelers होते हैं, जो आपके hotel में रहने आए हैं, उनसे आप C form या reservation form भरवाते हैं, उसमें सारा details रहता है, उनका passport number, उनका नाम, permanent address, वो कब आए भारत, वो भारत में क्यों आए हैं, और फिर वो आप यहां से कहां जाने वाले हैं, सारा details रहता है, इससे जो सरकार है उसको भी पता रहती है कि कितने tourist हमारे देश में आ रहे हैं, क्योंकि यह जो form का first copy है, यह हम लोग सरकार को भेजते हैं, internal telephone directory, internal telephone directory is a list, with the extension number, and name of all employees alphabetically, and is of great importance, अब देखिये, जो internal telephone directory होता है, वो क्या होता है, वो extension number रहता है, उसमें employees के सारे नाम रहते हैं, और यह alphabetically रहता है, मतलब पहले A से जितना नाम है वो, फिर B, C, D, E, F, G, H इस तरह से, although a receptionist must know all the extension numbers by heart, but even then she must have the list always with her, to avoid any kind of mistakes, she regularly has to update this directory, अब देखिये जो receptionist है, उसको पूरा याद होना चाहिए, सबका number, लेकिन कोई गल्ती ना हो, इसलिए यह बहतर होगा, कि वो जो receptionist है, वो हमेशा इस list को अपने सामने रखे, और वक्त वक्त पर इस list को वो update करते रहे, क्योंकि changes होते रहते हैं, next early morning call sheet, अब early morning call sheet, it is a sheet of paper containing the time guest wants the early morning call, that is the time they want to be woken up, or want tea or coffee or newspaper etc, that is receptionist notes down their room number, instead of their name of the guest, अब यह भी हम आगे आपको पढ़ाये थे, अब बहुत सारे जो guests होते हैं, उनका particular requirement होता है, बहुत सुब बोलते हैं कि मुझे इतनी बज़े उठा दीजेगा, या बहुत बोलते हैं मुझे सुबह इतनी बज़े चाहे चाहिए, या coffee चाहिए, या newspaper चाहिए, या कुछ particular चीज चाहिए, तो वह सारा चीज receptionist लिखके रहती है, अब यहाँ पे guest का नाम लिखने का जरूवत नहीं होता है, या तो आप देके चाहिए, जो विजिटर है या गेस्ट है वो कभी-कभी पूछते ही है कि यहां पर क्या-क्या घुमने लाइक जगा है या कहा पर जाना चाहिए तो जो रिसेप्शनिस्ट है उसके पास फ्लाइट शेड्यूल रिल्वे टाइम टेबल यह सब होना चाहिए ठीक है अगर घुमना फिडना है उसके लिए ट्रावल गाइड होना ताकि वो अपने कस्टमर्स को अपने गेस्ट को विजिटर्स को यह इंफरमेशन दे सके कि आस पास कौन सा जगह है जहां पर वो लोग घूम सकते हैं और यह वीक्ली ट्रावल गाइड आता है जो किसी-किसी निउस्पैपर में आता है तो वो भी वो रख सकती है अपने प इमर्जेंसी सर्विसेस का इस्तमाल है पुलीस नंबर है 100 फायर ब्रिगेट आग लग जाने पर 101 अम्बूलेंस 102 आक्सिदेंट और ट्रॉमा सर्विस 1099 आरेमेजेंसी सर्विसेस अक्सिदेंट्स थेप्स होल्डप फायर शॉट चूट चूट आउट एक्सेट्रा वेरी क शूट आउट होना यह सब बहुत ही कॉमन हो गया आजकर तो रिसेप्सनिस के पास इमर्जेंसी सर्विसेस का नंबर होना चाहिए ताकि कोई गल्ती ना हो अब इनके फॉर्मिट्स को देखे रहा डेट नेम फॉर्म अड्रेस टाइम अफ अर्राइवल पॉर्पस विजिट टाइम नाम कहां से आएं अड्रेस कितने बज़े आएं पॉर्पस क्यों आए और समय ठीक है उसके बाद है मैसेज फॉर्म रिजर्वेशन वाउचर कॉन से देपार्टमेंट मैं व्यक्ति फॉर्म कहां कॉन मैसेज दिया है फोन नंबर जो मैसेज दिया है अड्रेज जो मैसेज दिया है डेट कश मैसे joy time कितने बजने मैसे hydra फिर मेसेज क्या था और सानी कौन मेसेज लिया है ठीक है इसका एक और फॉर्मेट है जो हम लोग आगे के वीडियो में पढ़े थे नेक्स देखिए रिजर्वेशन वाउचर रिजैंसी होटेल 6 कनॉट सर्कॉस न्यू देली 110002 ठीक है यहां पर लिखेंगे डेजिगनेशन लिखेंगे अराइवल डेट टाइम कौन से तारीक को आने वाले हैं कितने बजे कितने तारीक को जाएंगे कितने बजे रूम नंबर कितना रूम का रेट क्या है फिकुश रिक्वार्मेंट्स बिलिंग इंस्ट्रक्शन मोड औफ रिजर्वेशन रिमार्स एफ है नी बुकिंग रिसीव कहा से हुआ है नाम अड्रेस टेलिफोन नंबर फिर रिजर्वेशन मैनेजर कौन है यह सारा डिटेल्स आपको लिखना पड़ेगा ठीक है नेक्स देखें नेक्स हैvation warm और से मगों कि हम लोग पढ़े थे फॉरिञ्ण के लिए इस्तेमाल होता है सी फॉर्म रैडिस अन्स होटल ठीक है डेट लिखेंगे टाइम लिखेंगे फॉर्म नंबर लिखेंगे सी फॉर्म नंबर कौनसा तरूम उसको दिया जा रहा है ट्रावलर को टूरिस्ट को नेम सड़नेम फर्स मतलब जैसे मेरा नाम रगनाज जैसवाल है तो आप अगर मैं फॉरिंड ट्रावलर हूँ मेरे को अगर सी फॉर्म भरवाना है तो आप लिखेंगे जैसवाल रगनाज अड्रेस मेरा यहां से कहा जाएंगे वेदर एंप्लॉइड इन इंडिया क्या भारत में काम करते हैं नंबर डेट अन ओफिस ऑफ इश्यू सर्टिफिकेट रिजिस्ट्रेशन इफ आपका सी फॉर्म का फॉर्मिट था यह सब डीटेल में हम आपको आपको आगे पढ़ाए थे ठीक है अ इनिडियेटल डाइल 100 for police 101 for fire 102 for ambulance पुलिस को बुलाने के लिए 100 आग लग जाने पर 101 ambulance 102 ठीक हैं गिव दिस सर्विस to exchange operator immediately along with the telephone number अपना phone number के साथ आप exchange operator को बताएंगे कि आपको क्या जरुवत है give address and any other useful information to direct emergency authority that is give a landmark if possible अब मालिज आपको अगर ambulance बुलाना है तो connect हो गया जब connect call तो आप वहापे अपना number देंगे address देंगे और इसको बताएंगे कि कहां उनको आना है कोई landmark बताएंगे mention the approximate distance and approximate time taken to travel by a particular vehicle and complete postal address अब आप बताएंगे कितना distance है जहां से वो आ रहा है कितना समय लगना चाहिए जिस गाड़ी से वारा है उस हिसाब से और अपना पूरा address उसको देंगे अब इस तरह से यह जो हमारा optional module था English का वो भी complete हो गया पूरा एक दूसरा optional module का भी वीडियो बना है ठीक है वो भी आपको प्लेइलिस में मिल जाएगा अब अगर मान लीजिए आपको कोई भी question है या आप कैसे पढ़ना है ये सब कुछ भी आपको जानना है तो उपर WhatsApp number द ना सके धन्यवाद